हेलो एवरीवन, Aaj Ham बिल्कुल सॉफ्ट और मॉइस्ट Tres Lech Cake banaa rahe hain, जिसमें मैं आपको स्पॉन्ज बनाना भी बताऊंगी और इसके लिए मिल्क हमें कैसे रेडी करना है वो भी हम देखेंगे और साथ के साथ हम इसमें आइसिंग भी करेंगे। तो सबसे पहले मैं स्पॉन्ज बना लूँगी। स्पॉन्ज के लिए मैंने यहाँ पे मिल्क रखा है कर्डल होने के लिए। वन फोर्थ कप मिल्क में मैं one fourth T S P add कर रही हूँ विनेगर और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करके मैं साइड में रख दूँगी जब तक कि ये कर्डल हो जाए। जब तक मिल्क कर्डल हो रहा है ना, तब तक मैं यहाँ पे पॉट रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने बोरोसिल का पॉट लिया है, तो हमें आइसिंग भी इसी में करना है, स्पॉन्ज भी इसी में बनाना है, मॉइस्ट भी इसी में करना है केक को, इसलिए मैंने कांच का ही पॉट लिया है। और यहाँ पर मैं ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है हाफ कप मैदा, half T S P baking powder और वन फोर्थ टी स्पून मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ बेकिंग सोडा। और साथ में ही मैंने यहाँ पे ऐड किया है दो टेबल स्पून या फिर तीन टेबल स्पून भी आप ले सकते हैं मिल्क पाउडर। सारी चीज़ों को मैंने बिल्कुल अच्छे से छान लिया है। अब मैंने इसे साइड कर दिया। अब मैं रेडी करूँगी यहाँ पे वेट इंग्रेडिएंट्स, जिसके लिए मैंने वन फोर्थ कप लिया है पाउडर शुगर। पाउडर शुगर को भी मैं अच्छे से सीव कर लूँगी ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। हमें हमेशा ना मैदा का हाफ लेना होता है शुगर, और शुगर के बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ कर्डल किया हुआ मिल्क और साथ में ही मैंने यहाँ पे ऐड किया वन फोर्थ कप ऑयल। और इसी में मैं ऐड कर रही हूँ rasmalai एसेंस। मैं इसे ना rasmalai का फ्लेवर देने वाली हूँ, इसलिए मैंने rasmalai flavor का ही एसेंस लिया है। आप फ्लेवर को अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और सारी चीज़ों को मैंने ना बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया। आप यहाँ पे बीटर भी चला सकते हो। और लास्ट में ना मैंने बिल्कुल एक चुटकी नमक ऐड कर लिया है। इससे ना बेकिंग में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है, इसलिए हमें थोड़ा सा ही नमक ऐड करना होता है। और अब मैं ना यहाँ पे ऐड कर रही हूँ ड्राई इंग्रेडिएंट्स। जो हमारे वेट इंग्रेडिएंट्स रेडी हो गए ना, बस उसमें ही मैं यहाँ पे ऐड करते जाऊँगी और अच्छे से मिक्स करते जाऊँगी। इसे ना मैं दो से तीन बैचेस में ऐड करते हुए मिक्स करते जाऊंगी, जिससे कि हमारे बैटर में बिल्कुल लम्स नहीं पड़ेंगे और केक बिल्कुल परफेक्ट बन करके आएगा। बैटर में हमें बिल्कुल रिबन कंसिस्टेंसी चाहिए, जो कि हमें मिल चुकी है। लेकिन ना यहाँ पे मैं फ्लेवर के लिए थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। वन टीस्पून के ही करीब मैंने ऐड किया है केसर वाला दूध। कलर यहाँ पे बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके मैं इसे ग्रीस किए हुए पॉट में डालूंगी। यहाँ पे मैंने ना बोरोसिल का पॉट लिया है, इसे मुझे डीमोल्ड नहीं करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे मैदा भी डस्ट नहीं किया है। मैंने सिर्फ ऑयल अप्लाई करके इसमें बैटर डाल दिया है। केक की सोकिंग, आइसिंग, डेकोरेशन सारी चीज़ें इस पॉट के अंदर ही होने वाली है, इसलिए इसे हमें कट करने का या डीमोल्ड करने का कोई भी झंझट नहीं है। पॉट को दो तीन बार डैप करके मैंने बेकिंग के लिए रख दिया है। 170 डिग्री में मैंने 20 मिनट्स के लिए रखा है, लेकिन इससे जल्दी ही ये बेक हो जाएगा क्योंकि बिल्कुल छोटा सा केक है।
और अब मैंने ना यहाँ पे डेढ़ कप के करीब ले लिया है मिल्क, फुल फैट मिल्क मैंने लिया है और इसी में मैंने केसर वाला दूध ऐड किया और थोड़ा सा मावा भी मैंने ऐड कर लिया है। मावा बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो। मैं यहाँ पे rasmalai वाला दूध रेडी कर रही हूँ, इसलिए ही मैंने यहाँ पे मावा ऐड किया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। और साथ में ही ना मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून ऐड किया कंडेंस मिल्क, ये इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, नहीं तो आप यहाँ पे शुगर भी ऐड कर सकते हो। और मुझे ना ये बिल्कुल लच्छेदार मलाईदार चाहिए, इसलिए मैं क्या करूँगी, इसे थोड़ी थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ दूँगी। जैसे ही इसके ऊपर एक परत मलाई की जमने लगेगी, मैं मलाई को हटाते हुए इसे फिर से चलाऊँगी, फिर से दो मिनट के लिए छोड़ दूँगी। मलाई जमने के बाद वापस से मैं इसे चलाऊँगी। सेम प्रोसेस मैं चार से पाँच बार करूँगी तो बिल्कुल लच्छेदार दूध मिलेंगे, मलाईदार दूध मिलेंगे, जो कि बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अगर आपको मलाईदार नहीं चाहिए, आपको बिल्कुल प्लेन दूध चाहिए, तो आप क्या करना है, इसे लगातार चलाते रहना, जिससे कि इसमें मलाई नहीं जमेगी। और ये दूध पक पक कर आधा हो चुका है, तो अब मैंने इसकी फ्लेम ऑफ कर दी और इसे रूम टेम्परेचर पर ले आया है मैंने। और यहाँ पर ना केक भी बेक होकर बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ गया है। तो इसी समय पे मैं क्या कर रही हूँ, इसे मैं करूँगी प्रीक बिल्कुल अच्छे तरीके से। फोक का यूज़ करके बिल्कुल अच्छे से ही हमें प्रीक करना है ताकि ये अच्छे तरीके से सोक हो जाए। चलिए तो अब बारी आती है सोक करने की। तो जो अभी हमने रेडी किया था rasmalai वाला मिल्क, बस उसी मिल्क से हमें सोक करना है। तो सारा मिल्क हमें यहाँ पे यूज़ नहीं करना है, जितने मिल्क से अच्छे से ये सोक हो जाए बस उतना ही दूध हमें ऐड करना है। बाकी का जितना दूध बचेगा हम इसकी सर्विंग के समय यूज़ करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी किस तरीके से करना है। और आपको पता है ये दूध जो मैंने रेडी किया है ना, ये ठंडा होने के बाद आधा तो ऐसे ही ख़त्म हो गया, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, बहुत ही ज़्यादा यम्मी था। ये बिल्कुल ना मिल्क शेक की तरह लग रहा था। तो केक बिल्कुल अच्छे से सोक हो जाने के बाद मैंने उसे फ्रिज में डाल दिया है सेट होने के लिए, और साथ में ही जो मिल्क बचा था उसे भी मैंने ठंडा करने के लिए रखा हुआ है फ्रिज पर। जब तक दोनों चीज़ें ठंडी हो रही हैं तब तक मैं क्या करूँगी, यहाँ पे क्रीम बीट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ना पाउडर वाला व्हिपिंग क्रीम लिया है। 200 ग्राम व्हिपिंग क्रीम के अंदर मैंने 100 एम एल दूध लिया है, या फिर आप यहाँ पे पानी भी ले सकते हैं। और आज ना बहुत ज़्यादा गर्मी थी, जिसकी वजह से मैंने नीचे से एक पॉट में बर्फ़ का पानी लिया है, उसके ऊपर ही रख कर मैं इसे बीट कर रही हूँ। और बिल्कुल सॉफ्ट पीक आते तक ही मैंने इसे बीट किया है। और इसमें ही ना मैंने rasmalai एसेंस भी ऐड कर लिया है ताकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। और हाँ, इसमें ना आप येलो कलर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन केक में मैंने ऑलरेडी ऐड किया था इसलिए मैंने इसमें ऐड नहीं किया। और अब केक भी अच्छे से सेट हो गया है, तो इस पर मैं आइसिंग कर लूँगी। जितना भी मैंने व्हिपिंग क्रीम बना करके रखा था इसके ऊपर मैंने स्प्रेड किया, अच्छे से सेट किया। और इसके बाद एक कॉम का यूज़ करके मैंने इस पर डिज़ाइन डाला। और मैंने ना बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन बनाया है, इसलिए बहुत ही फटाफट से बन करके रेडी हो गया। अब मैंने ना rasmalai के छोटे छोटे पीसेस कर लिए है और इसी से ही इसे डेकोरेट कर लिया मैंने।
और साथ में ही ना मैं इसमें थोड़े से केसर के धागे भी डाल रही हूँ। और इसे जो दूध से मैंने सोक किया है ना, ये बिल्कुल अंदर तक सोक हुआ था, बहुत अच्छे तरीके से सोक हुआ था, जिसके लिए ना हमेशा आपको प्रीक करते समय अच्छे से ध्यान देना है कि आपको बिल्कुल अंदर तक अच्छे तरीके से प्रीक करना है। और ये बिल्कुल perfect moist Tres Lech Cake बन करके रेडी हो गया। इसकी आप सर्विंग देख रहे हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से पीसेस कट करके इसे सर्व किया जाता है। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.